दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र के अध्यायवार प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत आज की वीडियो में हम सॉल्व करेंगे LT grade, TGT PGT, government inter college प्रवक्ता, गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज, उच्चतर शिक्षा असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों का अभ्यास सेट, जिसमें हम राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र के अध्यायवार प्रैक्टिस सेट का भाग 31। दोस्तों आज के वीडियो का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी किसी राज्य के राज्यपाल को दी गई विवेकाधीन शक्तियां हैं? पहला है भारत के राष्ट्रपति को राष्ट्रपति शासन अधिरोपित करने के लिए रिपोर्ट भेजना, दूसरा है मंत्रियों की नियुक्ति करना, तीसरा है राज्य विधानमंडल द्वारा पारित कतिपय विधेयकों को भारत के राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित करना और चौथा है राज्य सरकार के कार्य संचालन के लिए नियम बनाना। तो आप देखिए दोस्तों, पहला कि भारत के राष्ट्रपति को राष्ट्रपति शासन अधिरोपित करने के लिए रिपोर्ट भेजना और राज्य विधानमंडल द्वारा पारित कतिपय विधेयकों को भारत के राष्ट्रपति के विचार के लिए आरक्षित करना, ये राज्यपाल को दी गई कौन सी शक्ति है? विवेकाधीन शक्तियां हैं। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा, केवल एक और तीन। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुच्छेद भारत में राज्य के एक राज्यपाल के रूप में एक व्यक्ति की नियुक्ति के लिए योग्यता निर्धारित करता है? तो आप देख लीजिए दोस्तों, संविधान का अनुच्छेद एक सौ सत्तावन ये वर्णित करता है कि राज्यपाल की नियुक्ति के लिए कोई व्यक्ति भारत का नागरिक होना चाहिए और उसकी आयु 35 वर्ष से अधिक होनी चाहिए। तो अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में दोस्तों राज्य के किसी राज्य के राज्यपाल के लिए एक व्यक्ति की नियुक्ति की योग्यता के संबंध में प्रावधान है। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करते हैं? तो बहुत ही आसान सा है इसका उत्तर ऑप्शन डी। देखिए, गवर्नर या राज्यपाल मुख्यमंत्री की नियुक्ति करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसकी नियुक्ति राज्य का राज्यपाल नहीं करता है? आपको बताना है। देखिए, मुख्यमंत्री, सदस्य राज्य लोक सेवा आयोग, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश या फिर महान्यायवादी। तो इनमें से किसकी नियुक्ति राज्य का राज्यपाल नहीं करता है? ऑप्शन सी देखिए, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। आप देख सकते हैं दोस्तों, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और राज्य के राज्यपाल, राज्य के मुख्यमंत्री, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य और महान्यायवादी, यानी जो महान्यायवादी कहा जाए या फिर इसको राज्य के रूप में कहा जाए अगर जो, तो एडवोकेट जनरल की नियुक्ति करता है, महान्यायवादी यहाँ पर नहीं होना चाहिए था।
अगले प्रश्न पर आते हैं, प्रतिवर्ष तेरह फरवरी को महिला दिवस मनाया जाता है, किसकी स्मृति में आपको बताना है। ऑप्शन है इंदिरा गांधी, कमला नेहरू, सरोजनी नायडू और रानी लक्ष्मीबाई। तो सही उत्तर हो जाएगा सरोजनी नायडू। भारत के किसी भी राज्य की राज्यपाल बनने वाली पहली महिला थी और सरोजनी नायडू दोस्तों कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष भी रही थी। प्रतिवर्ष तेरह फरवरी को महिला दिवस सरोजनी नायडू की स्मृति में मनाया जाता है। अगला प्रश्न है कि देखिए राज्यपाल के वेतन और भत्ते दिए जाते हैं कहाँ से? तो सही उत्तर कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट यानी राज्य की संचित निधि से राज्यपाल के वेतन और भत्ते दिए जाते हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्न में से राज्य मंत्रिपरिषद का कार्य नहीं है। पहला है, आप देखिए शासन की नीति का निर्धारण, ये कार्य है। उच्च पदों पर नियुक्ति के समय राज्यपाल से परामर्श सही है। तीसरा है बजट निर्माण, सही है। और बहुमत सिद्ध करने के लिए समय सीमा का निर्धारण और परामर्श, तो ये दोस्तों ये राज्य मंत्रिपरिषद का कार्य नहीं है। ऑप्शन डी आपका सही नहीं है। अगले प्रश्न पर आते हैं, कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि राष्ट्रपति और राज्यपालों पर उनके किसी भी कार्य के लिए न्यायालय में मुकदमा नहीं चलाया जा सकता, ये बिल्कुल सही है। और कारण देखिए क्या दे रहे हैं कि राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है और राज्यपाल को असंवैधानिक कृत्यों के करने पर पदच्युत किया जा सकता है, तो कारण भी सही है। आप देख सकते हैं दोस्तों कारण और कथन दोनों सही हैं, लेकिन कारण जो है यानी आर ए की सही व्याख्या नहीं कर रहा है, तो ऑप्शन बी आपका सही उत्तर हो जाएगा इसका जो कथन कारण वाला प्रश्न आपका है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्यपाल को विधानमंडल के विश्रांति काल में अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्ति प्राप्त है? तो इसके लिए मैं एक ट्रिक बता रहा हूं। आप जानते हैं दोस्तों राष्ट्रपति राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति वन टू थ्री अनुच्छेद वन टू थ्री में है और राज्यपाल को टू वन थ्री में है। तो याद रखिएगा ऑप्शन डी राज्यपाल को दोस्तों विधानमंडल के विश्रांति काल में अध्या अध्यादेश जारी करने की शक्ति है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूटों के आधार पर सही उत्तर का चयन कीजिए। यहाँ पर आप देखिए राज्यपाल अपना पद ग्रहण करने से पूर्व शपथ लेगा या प्रतिज्ञान करेगा, ये आपका सही है। शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची में है। तो यहाँ पर राज्यपाल के बारे में बात कही जा रही है दोस्तों, तो राज्यपाल के शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची में वर्णित नहीं है। यद्यपि संघ के मंत्री, संसद के सदस्य, विधानसभा के मंत्री, विधानसभा के सदस्य, नियंत्रक, महालेखा परीक्षक, इन सभी के बारे में हाईकोर्ट के जो न्यायाधीश हैं उन लोगों के बारे में जो शपथ का प्रारूप है वो तीसरी अनुसूची में तो दिया गया है, लेकिन राज्यपाल के जो संबंधित राज्यपाल का जो शपथ है वो वहाँ पर नहीं दिया गया है तीसरी अनुसूची में। तीसरा है कि राज्यपाल उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति या उसकी अनुपस्थिति में ज्येष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष शपथ या प्रतिज्ञान करेगा, ये आपका सही है। और शपथ या प्रतिज्ञान की प्रक्रिया भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनसठ में दी गई है, तो ये भी आपका सही है। तो इसमें एक, तीन और चार सही हो जाएंगे, कथन दो आपका सही नहीं है। विकल्प में देख लेते हैं, विकल्प बी एक, तीन और चार सही हैं, क्योंकि राज्यपाल के शपथ या प्रतिज्ञान का प्रारूप भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची में वर्णित नहीं है। अगले प्रश्न पर आते हैं, राज्य का राज्यपाल मंत्रिपरिषद के परामर्श से स्वतंत्र कार्य कर सकता है। कब? देखिए, विधानसभा में सरकार को अपना बहुमत सिद्ध करने को कहने के लिए सही है, मुख्यमंत्री को बर्खास्त करने के लिए सही है, भारत के राष्ट्रपति के विचारार्थ किसी विधेयक को आरक्षित करने के लिए ये भी सही है, और विधायिका द्वारा पारित किसी विधेयक को पुनर्विचार हेतु वापस करने के लिए, तो ये भी सही है। और देखिए, उच्च न्यायालय का परामर्श मांगने के लिए, तो ये आपका सही नहीं है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि राज्य का राज्यपाल मंत्रिपरिषद के परामर्श से स्वतंत्र कार्य कर सकता है एक, दो, तीन और चार में, तो ऑप्शन ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं, किसी भारतीय राज्य के राज्यपाल से संबंधित निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य नहीं है? वह भारत के राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है, ये आपका बिल्कुल सही है कि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। वह एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, एकदम सही है। वह पाँच वर्ष तक पद पर रहता है, ये भी सही है। और चौथा है कि यदि संबंधित राज्य की व्यवस्थापिका उसे पद से हटाए जाने का प्रस्ताव स्वीकार करती है तो वह पदावधि के पूर्व भी पदमुक्त किया जा सकता है, ये सही नहीं है, क्योंकि राज्यपाल राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त होता है और राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बना रहता है। तो ऑप्शन डी आपका सत्य नहीं है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राज्यपाल को पद की शपथ ग्रहण करवाता है? ऑप्शन देखिए, भारत का राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या संबंधित राज्य के निवर्तमान राज्यपाल। तो सही उत्तर है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश राज्यपाल को उसके पद की शपथ दिलाता है। अगला प्रश्न है, किसी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति संविधान के अनुच्छेद कितने के तहत होती है? एक सौ तिरपन, एक सौ चौवन, एक सौ पचपन या एक सौ छप्पन? तो सही उत्तर है अनुच्छेद 155। दोस्तों, आर्टिकल 155 में राज्य के राज्यपाल को राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर सहित मुद्रा सहित अधिपत्र द्वारा नियुक्त करेगा, ऐसा कहा गया है। तो अनुच्छेद 155 के द्वारा किसी भी राज्य में राज्यपाल की नियुक्ति से जो है संवैधानिक प्रावधान किया गया है और राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य विधानसभा का नेता कौन होता है? तो आप जानते हैं राज्य विधानसभा का नेता मुख्यमंत्री होता है। जैसे लोकसभा का नेता प्रधानमंत्री, वैसे राज्य विधानसभा का नेता मुख्यमंत्री होता है। अगला प्रश्न है, राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है और राज्यों में राज्यपाल को राष्ट्रपति का संवैधानिक एजेंट भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें अब तक विधान परिषद नहीं है? यद्यपि संविधान के सप्तम संशोधन अधिनियम 1956 में उसके लिए प्रावधान था। तो महाराष्ट्र, बिहार, कर्नाटक और मध्य प्रदेश, इसमें दोस्तों मध्य प्रदेश में वर्तमान में जो है विधान परिषद का प्रावधान नहीं है। वर्तमान में कुल छह राज्य हैं। देखिए इसमें महाराष्ट्र, बिहार, कर्नाटक के अलावा आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश और तेलंगाना, ये छह राज्य हैं जिनमें विधानसभा के साथ विधान परिषद यानी द्विसदनात्मक विधान, विधानमंडल का प्रावधान है। पहले विधान परिषद का प्रावधान मध्य प्रदेश में भी था, लेकिन अब ये केवल छह राज्यों में रह गया है। अगला प्रश्न है, देखिए जम्मू और कश्मीर राज्य के कार्यकारी अध्यक्ष का पदनाम सन 1965 में सदर ए रियासत से राज्यपाल में बदल दिया गया था, किसके द्वारा? तो जम्मू और कश्मीर राज्य के संविधान में छठवें संशोधन द्वारा सदर रियासत का नाम राज्यपाल कर दिया गया था। अगला प्रश्न है, वर्ष 1956 में कितने पुनर्गठित राज्यों में द्विसदनात्मक विधायिकाएं थीं? पाँच, दस, पंद्रह या अट्ठारह? तो सही उत्तर है पाँच राज्यों में। दोस्तों वर्ष 1956 में याद रखिएगा कि पाँच राज्यों में द्विसदनात्मक विधायिकाओं का प्रावधान था। अगला प्रश्न है, राज्य के गवर्नर किसके प्रसाद पर्यंत पद पर बने रहते हैं? तो आप जानते हैं नियुक्ति भी राष्ट्रपति करते हैं, पाँच वर्ष के लिए इनकी नियुक्ति होती है और ये राष्ट्रपति यानी प्रेसिडेंट के प्रसाद पर्यंत अपने पद पर बने रहते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, राज्य विधान परिषद के विषय में क्या सही है? इसका कार्यकाल छः वर्ष होता है, सही है। यह एक अस्थायी सदन है, ये भी सही है। यह भंग नहीं किया जा सकता, ये भी सही है। और एक बटे छः सदस्य, इसके एक बटे छः सदस्य स्थानीय संस्थाओं द्वारा निर्वाचित होते हैं, एक बटे छः सदस्य विधानसभाओं द्वारा निर्वाचित होते हैं। प्रति दूसरे वर्ष इसके एक तिहाई सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं। और देखिए उपराज्यपाल का, उपराज्यपाल सदन का सभापति होता है, सही नहीं है। और इसके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष होता है। तो यहाँ पर देखिए छः वर्ष वाला ऑप्शन दो बार दिया गया है, एक में भी और आठ में भी दी। तो यहाँ पर जो सही उत्तर इस आधार पर हो जाएगा दोस्तों दो, तीन, छः और आठ। तो एक तरह से एक, दो, एक, देखिए एक, दो, तीन, छः और आठ ये सही हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर दो विकल्प जो है उस हिसाब से सेट नहीं है, तो यहाँ पर दो, तीन, छः और आठ आप कर लीजिए कि ये ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है कि विधानसभा का अध्यक्ष यदि विधानसभा का सदस्य नहीं रहता तो अपना पद रिक्त कर देगा, पहला है। और दूसरा है कि जब कभी विधानसभा का विघटन किया जाता है तो अध्यक्ष अपने पद को तुरंत रिक्त कर देगा। तो इसमें दोस्तों सही कथन पहला है कि विधानसभा का अध्यक्ष यदि विधानसभा का सदस्य नहीं रहता तो अपना पद रिक्त कर देगा, बिल्कुल सही है। लेकिन जब कभी विधानसभा का विघटन किया जाता है तो अध्यक्ष अपने पद को तुरंत रिक्त कर देगा, ये सही नहीं है, क्योंकि नई विधानसभा के गठन होने तक वो उसी पद पर बना रहता है। तो केवल एक आपका सही है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए कि विधानसभा के विघटन के बाद भी उसका अध्यक्ष या स्पीकर पद पर बना रहता है, क्यों, आपसे पूछा गया है। तो सही उत्तर है विधानसभा के विघटन के बाद गठित विधानसभा या जो नई विधानसभा गठित होगी उसकी पहली विधान पहली बैठक के ठीक पूर्व तक विधानसभा अध्यक्ष या स्पीकर अपने पद पर बना रहता है। अगला प्रश्न है, राज्य में धन विधेयक या मनी बिल प्रस्तुत किया जा सकता है? तो ऑप्शन देखिए, दोनों में से किसी भी सदन में, दोनों सदनों में परस्पर एक साथ, केवल विधानसभा में या केवल उच्च सदन में। तो केवल विधानसभा में धन विधेयक प्रस्तुत किया जा सकता है, ऑप्शन सी सही है। अगले प्रश्न पर आते हैं, भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों की विधायिका में सम्मिलित हैं क्या? विधान परिषद और राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद, विधानसभा और राज्यपाल, या फिर राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद जहां इसका अस्तित्व है। तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन फोर। देखिए दोस्तों, राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद जहां पर इसका अस्तित्व है वहां पर केवल चार आपका सही हो जाएगा, क्योंकि जैसे संसद में लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति शामिल होते हैं, उसी तरह राज्य विधानमंडल में या राज्यों की विधायिका में राज्यपाल, विधानसभा और जिन राज्यों में विधान परिषद है वहां पर विधान परिषद। अगला प्रश्न है कि राज्य विधानसभा निम्नलिखित में से किसके निर्वाचन में भाग लेती है? भारत के राष्ट्रपति के, भारत के उपराष्ट्रपति के, राज्यसभा के सदस्यों के या राज्य विधान परिषद के सदस्यों के। तो इनमें से किसके निर्वाचन में जो है राज्य विधानसभा भाग लेती है? तो देखिए एक, तीन और चार, राज्य के या भारत के राष्ट्रपति, राज्यसभा सदस्य और राज्य विधान परिषद के सदस्यों के निर्वाचन में दोस्तों जो है ये विधानसभा भाग लेती है।
अगले प्रश्न पर आते हैं, मुख्यमंत्री से संबंधित निम्नलिखित कथनों में कौन सा एक सही नहीं है? वह साधारणतया राज्यपाल द्वारा चयनित होता है, ये कथन बिल्कुल गलत है क्योंकि वह राज्यपाल द्वारा औपचारिक नियुक्ति पाता है, सही है। वह विधानसभा में बहुमत दल के सदस्यों द्वारा चुना जाता है, सही है, और उसका पद पर बना रहना बहुत से कारकों पर निर्भर करता है, ये भी सही है। तो वो साधारणतः राज्यपाल द्वारा चयनित होता है, ये सही नहीं है क्योंकि वह राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है मुख्यमंत्री। अगला प्रश्न है, विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को निम्नलिखित में से किस अवधि तक रोक सकती है? तीन माह, चार माह, छह माह या चौदह दिन? तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, चार माह तक। दोस्तों, विधान परिषद किसी साधारण विधेयक को जो है चार माह तक अधिकतम रोक सकती है। अगला प्रश्न है, राज्य विधान परिषद का गठन किस प्रकार होता है? प्रत्यक्ष मतदान द्वारा, निर्वाचक मंडल द्वारा, मुख्यमंत्री के मनोनयन द्वारा या फिर संसद के सदस्यों द्वारा? तो सही उत्तर ऑप्शन बी, निर्वाचक मंडल द्वारा। तो सही उत्तर हो जाएगा राज्य विधान परिषद का गठन एक निर्वाचक मंडल के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य अनुच्छेद 170 के उस प्रावधान का अपवाद है जिसमें कहा गया है कि एक राज्य के विधानसभा के गठन में 60 से कम सदस्य नहीं होंगे? इसमें आप देखिए सिक्किम, जम्मू कश्मीर, हरियाणा और उत्तराखंड। तो सही उत्तर ऑप्शन ए सिक्किम। दोस्तों, सिक्किम में मात्र 32 विधानसभा सीटें हैं और सिक्किम के अलावा गोवा, मिजोरम और केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी में 60 से कम सीटें हैं और यही अपवाद हैं उस संवैधानिक प्रावधान के जिसमें कहा गया है कि राज्य के विधानसभा के गठन में 60 से कम सदस्य नहीं होंगे। सिक्किम, मिजोरम, गोवा और सिक्किम, मिजोरम, गोवा और केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी में विधानसभा में 60 से कम सदस्य हैं। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य के राज्यपाल के द्वारा मुख्यमंत्री को नियुक्त किया जाता है? तो ये है अनुच्छेद 164। दोस्तों, अनुच्छेद 164 के अनुसार राज्य के राज्यपाल द्वारा मुख्यमंत्री की नियुक्ति की जाती है। अगला प्रश्न है, राज्य विधानसभा द्वारा पारित धन विधेयक कितनी अवधि में विधान परिषद द्वारा पारित हो जाना चाहिए? 30 दिन, 14 दिन, 60 दिन या 90 दिन? तो सही उत्तर ऑप्शन बी 14 दिन। देखिए दोस्तों, राज्य विधानसभा द्वारा पारित जो मनी बिल या धन विधेयक है ये 14 दिन के अंदर पारित हो जाना चाहिए। अगर इससे अधिक समय विधान परिषद लेता है या वापस नहीं करता है तो उसे उसकी तरफ से पारित मान लिया जाएगा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मुख्यमंत्री के संवैधानिक कर्तव्यों का दिए गए कोड की सहायता से चयन कीजिए। इसमें आप देख सकते हैं, पहला है मुख्यमंत्री राज्य के कार्यों के प्रशासन संबंधी विनिश्चय से राज्यपाल को संसूचित करता है, सही है। मुख्यमंत्री विधान विषयक प्रस्थापनाओं के बारे में राज्यपाल को संसूचित करता है, सही है। मुख्यमंत्री राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठकों में भाग लेता है, तो मुख्यमंत्री राष्ट्रीय विकास परिषद की बैठकों में तो भाग लेता है, लेकिन ये उसके संवैधानिक कर्तव्यों में शामिल नहीं है। और मुख्यमंत्री किसी विनिश्चय को जिस पर किसी मंत्री ने विनिश्चय कर लिया है किंतु मंत्रिपरिषद ने विचार नहीं किया है, राज्यपाल द्वारा अपेक्षा किए जाने पर मंत्रिपरिषद के समक्ष रखवाता है, तो ये भी सही है। तो एक, दो और चार जो है ये मुख्यमंत्री के संवैधानिक कर्तव्यों के अंतर्गत शामिल हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य की आकस्मिक निधि के स्थापना के लिए उत्तरदायी है? आपको बताना है किसी राज्य का विधानमंडल, संसद, राष्ट्रपति या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो राज्य की आकस्मिक निधि की स्थापना के लिए किसी राज्य का विधानमंडल उत्तरदायी है। अगला प्रश्न है, राज्य सरकार के मंत्रियों के वेतन और भत्ते का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? देखिए, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, मुख्य सचिव या राज्य विधानसभा। तो सही उत्तर है राज्य विधानसभा। देखिए, राज्य सरकार के मंत्रियों के वेतन और भत्तों का निर्धारण राज्य विधानसभा द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी थी? तो भारत के किसी भी राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री सुचेता कृपलानी थी, जिनका कार्यकाल 2 अक्टूबर उन्नीस से लेकर 13 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक था। तो याद रखिएगा, 2 अक्टूबर उन्नीस से 13 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक सुचेता कृपलानी ये उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री थी। अगला प्रश्न है, विधानसभा के सदस्य के लिए न्यूनतम आयु क्या विहित की गई है? तो आप जानते हैं 25 वर्ष न्यूनतम आयु विहित की गई है विधानसभा के सदस्य के लिए। अगला प्रश्न है, भारत में कौन एकमात्र राज्य है जहां सामान्य यानी कॉमन सिविल कोड जो है लागू है? तो ये है गोवा, यहाँ पर समान नागरिक संहिता लागू है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बिना विधानसभा का सदस्य निर्वाचित हुए कोई मंत्री किस समय तक अपने पद पर बना रह सकता है? तो चाहे लोकसभा की बात हो, राज्यसभा की बात हो या फिर विधानसभा की, ये छः माह इसकी समय सीमा निर्धारित की गई है। बिना विधानसभा का सदस्य निर्वाचित हुए कोई मंत्री अधिकतम छः माह तक अपने पद पर बना रह सकता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यदि बजट विधानसभा में पुरस्थापित होने के पूर्व खुल जाए तो क्या होगा? देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि यदि बजट विधानसभा में पुरस्थापित होने के पूर्व खुल जाए तो क्या होगा? देखिए, मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना होगा, मुख्यमंत्री को त्यागपत्र देना होगा, वित्त मंत्री को त्यागपत्र देना होगा और उपर्युक्त सभी। तो दोस्तों, ये उपर्युक्त सभी कथन ये सही होंगे।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 170 के अनुसार किसी राज्य की विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम तथा अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है, आपको बताना है। तो अभी अभी आपने पढ़ा भी है कि दोस्तों देखिए, किसी भी राज्य के विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम संख्या 60 और अधिकतम 500 हो सकती है, लेकिन कुछ राज्य इसके अपवाद हैं जिसमें गोवा, पुडुचेरी, सिक्किम और मिजोरम हैं, जहां पर विधानसभा में 60 से कम सीटें हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य के विधानमंडल के किसी सदस्य के निरहता से संबंधित किसी प्रश्न का विनिश्चय करने के लिए अंतिम सत्ता है? तो आप जानते हैं ये राज्यपाल होता है कि राज्य विधानमंडल का कोई सदस्य जो है उसके क्वालिफिकेशन या डिस्क्वालिफिकेशन से संबंधित जो निश्चय है किसी प्रश्न का, वो राज्यपाल करता है। अगला प्रश्न है, राज्य विधानसभा में कोई भी धन विधेयक पुरस्थापित नहीं किया जा सकता है किसके बिना? संसद की संस्तुति के, राज्य के राज्यपाल की संस्तुति के, भारत के राष्ट्रपति की संस्तुति के या मंत्रियों की विशेष समिति की संस्तुति के। तो सही उत्तर है भारत के राज्यपाल की संस्तुति के बिना कोई भी धन विधेयक विधानसभा में पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के निम्नांकित अनुच्छेदों में से कौन राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान करता है? तो विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान प्रस्तुत करता है। तो विधानसभाओं के दोस्तों देखिए, विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान अनुच्छेद 170 में किया गया है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है कि राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? 170, 171, अनुच्छेद 172 या फिर 173। तो सही उत्तर ऑप्शन बी। दोस्तों विधान परिषदों की संरचना से संबंधित प्रावधान अनुच्छेद 171 में किया गया है। अगला प्रश्न है कि उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन, पेंशन, सेवा शर्तें आदि के निर्णय का अधिकार किस पर है? राज्यपाल पर, संसद पर, राष्ट्रपति या फिर उच्चतम न्यायालय पर? तो सही उत्तर है उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन, पेंशन, सेवा शर्तें आदि के निर्णय का अधिकार दोस्तों ये राज्य विधानमंडल पर नहीं बल्कि संसद पर है। अगले प्रश्न पर आते हैं, निम्नलिखित में से भारत में एक उच्च न्यायालय के बारे में क्या सही नहीं है? द्वितीय अपील उच्च न्यायालय के अपीली क्षेत्राधिकार में है, सही है। उच्च न्यायालय के प्रत्येक न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, सही है। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल करता है, ये सही नहीं है। और उच्च न्यायालय लोकहितवाद से संबंधित आवेदन स्वीकार कर सकता है, ये भी सही है। तो दोस्तों उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा नहीं बल्कि राष्ट्रपति द्वारा की जाती है।
अगला प्रश्न है कि भारत के कितने उच्च न्यायालयों की अधिकारिता में एक से अधिक राज्य हैं? इसमें संघ राज्य क्षेत्र शामिल नहीं है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, तीन उच्च न्यायालय ऐसे हैं जिनमें एक से अधिक राज्य हैं और यदि संघ राज्य क्षेत्रों को भी शामिल कर लिया जाए तो उच्च न्यायालयों की संख्या पाँच हो जाती, लेकिन तीन जो उच्च न्यायालय हैं जिनकी अधिकारिता में एक से अधिक राज्य हैं। अगले प्रश्न पर आते हैं कि कथन और कारण से संबंधित है। कथन है कि जनहित याचिका जन सहयोगी नागरिकों को न्यायालय तक जाने की स्वीकृति देती है, ये सही है। कारण है कि जन सहयोगी व्यक्ति उस व्यक्ति के लिए न्याय मांग सके जो किसी कारण से न्यायालय तक पहुंच पाने में असमर्थ है, ये भी सही है। तो दोस्तों कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, एक उच्च अधिकार प्राप्त न्यायालय द्वारा उत्प्रेषण रिट जारी की जाती है किस लिए? तो आप जानते हैं कि उत्प्रेषण रिट जो है एक उच्च न्यायालय या उच्च अधिकार प्राप्त न्यायालय द्वारा, जैसे हाई कोर्ट के संदर्भ में सुप्रीम कोर्ट और निचले न्यायालयों के संबंध में उच्च न्यायालय, तो उच्च अधिकार प्राप्त न्यायालय द्वारा उत्प्रेषण रिट एक अधीनस्थ न्यायालय को कि वह पुनरीक्षण या रिव्यू के लिए एक मामले विशेष की कार्रवाई का अभिलेख उन्हें हस्तांतरित कर दे। ये ऑप्शन ए आपका सही है उत्प्रेषण के संबंध में। अगला प्रश्न है, उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज को पेंशन कहाँ से दी जाती है? तो आप ये कंफर्म हो जाइएगा कि उच्च न्यायालय के जो जज होते हैं वो सेवा तो राज्यों में करते हैं, लेकिन उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज को पेंशन भारत की संचित निधि से दी जाती है। ऑप्शन ए आपका सही उत्तर है। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, आप देख सकते हैं कि निम्नलिखित में से किन राज्यों में मार्च 2013 में हाई कोर्ट्स यानी उच्च न्यायालय स्थापित किए गए हैं। इसमें देखिए मेघालय, मणिपुर और त्रिपुरा, यहाँ पर मार्च 2013 में हाई कोर्ट्स की स्थापना की गई है। ऑप्शन बी आपका सही उत्तर है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें हमने राजनीति विज्ञान अथवा नागरिक शास्त्र के अध्यायवार प्रैक्टिस सेट में राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषदों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व किया, जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी तथा महत्वपूर्ण हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। नमस्कार।